अगर आप मिर्ची खाने के शौकीन हैं तो ये रेसिपी आपके लिए है। ये एक साइड डिश है। आप इसे दाल के साथ में, पराठे के साथ में या फिर आप इसे छोले कुलचे के साथ में खाइए, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। हम इसे सिर्फ दो मिनट में बनाकर तैयार करेंगे। तो चलिए फटाफट से इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए, इस रेसिपी को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर पाँच से छः हरी मिर्चें ले लिए, उसको अच्छे से धोकर और इसके डंठल को कट कर दिया है। और साथ ही में हम इसे बीच में से कट कर लेंगे। पूरा कट नहीं करना है, बस थोड़ा सा छोड़ देना है ताकि एक दूसरे से जुड़े रहें। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है तवा। तो तवे पे हम थोड़ा सा यहाँ पर तेल ऐड कर रहे हैं, जैसा कि आप वीडियो में देख सकते हैं। तेल को हम हल्का सा गर्म करेंगे, ज़्यादा गर्म मत करना, नहीं तो जो मिर्ची आप जब इसमें डालेंगे तो ये मिर्चियाँ जल जाएंगी। आ, सो आ, जब ये थोड़ा सा गर्म हो जाए ना तेल, तब हम इसमें मिर्ची ऐड करेंगे। अब आप चाहें तो इन बीजों को निकाल सकते हैं। तो गैस का फ्लेम आप बिल्कुल लो कर दें और इसे हम थोड़ी देर के लिए चलाएंगे ताकि जो ये ऑयल है वो अच्छे से कोट हो जाए मिर्चियों में। बस लगभग पंद्रह से बीस सेकंड आपको इसे चलाना है। तो मिर्ची को मैंने अच्छे से कोट कर लिया है तेल में। अब हम इसमें डालेंगे आधा टीस्पून टर्मरिक पाउडर, यानी कि हल्दी। हल्दी से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है इसमें, तो आप इसे ज़रूर से ऐड करें। बहुत ही सिंपल तरीके से इसे बना रहे हैं। और साथ ही में हम इसमें अब डालेंगे स्वाद के हिसाब से नमक। आप जितना खाते हैं उस हिसाब से इसमें नमक भी ऐड कर लें। और इसे लगभग हम एक से डेढ़ मिनट के लिए ऐसे ही चलाते रहेंगे। तो देखिए, डेढ़ मिनट बाद आप देखेंगे कि मिर्ची फ्राई हो गई है। गैस का फ्लेम आप बंद कर दें और कुछ सेकंड के लिए इसे ऐसे ही चला लें। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद में कुछ सेकंड मैंने इसे और चला लिया है। तो टोटल आपको दो मिनट लग जाएगी इसे फ्राई करने में। सिंपल सी रेसिपी है, बट खाने में बहुत टेस्टी लगती है। वीडियो कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो के साथ में। Thank you for watching and subscribe to my channel.